Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में सबसे पहले banknifty के एनालिसिस को देखते हैं। यहाँ पर देखिए banknifty क्या हुआ कि आज मुझे भी यहाँ पे थोड़ा सा ट्रैप का सामना करना पड़ा है। जब मार्केट यहाँ पे जस्ट ओपन हुआ, एक तरह से प्रीवियस डे जो यहाँ पे क्लोज हुआ था इसके थोड़ा सा ऊपर ओपन हुआ, लेकिन यहाँ पे प्रीवियस डे का ही जो ओवरऑल हाई था, यानी कि ओवरऑल टॉप का जो रेजिस्टेंस था, ऑल टाइम हाई था, इसको मार्केट सस्टेन नहीं कर पा रहा था। लेकिन मुझे लग रहा था कि मार्केट इसको सस्टेन करेगा और इस टाइप से आगे निकल जाएगा, जैसा कि कल यहाँ पे देखने को मिला था। तो मैं इस एक्सपेक्टेशन से यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस 20 पॉइंट के स्टॉप लॉस करके मैं एक कॉस्ट टू कॉस्ट, मतलब जो स्ट्राइक प्राइस चल रहा था उतना स्ट्राइक प्राइस का सेम स्ट्राइक प्राइस का मैंने दिया, एट द money बोल सकते हैं, और 20 पॉइंट के रिस्क के साथ। तो वहां पे मेरा 20 पॉइंट ये स्टॉप लॉस हिट हो गया, ठीक है। तो मुझे लगता है कि बहुत लोग ट्रैप हुआ होगा, लेकिन बहुत लोग यहाँ पे स्मार्टली काम किया होगा। और यहाँ पे देखिए जैसे फर्स्ट 15 मिनट का कैंडल बन के तैयार हो गया, सेकेंड कैंडल बनना स्टार्ट हुआ, वहां पे nifty में भी इस तरीका से ये कैंडल ब्रेकडाउन किया, मतलब रेड कैंडल बनाया, banknifty में भी रेड कैंडल बनाया। और यहां पर जैसे दोनों रेड कैंडल कंफर्म किया तो मैंने यहां पे एक पुट का कॉल दिया था। गाइज 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस पहले सी में यहां पे हुए हिट हुआ था, और यहां पर जैसे ही पुट दिया, यहां से यहां तक में 130 प्लस पॉइंट वहां पे डन हुआ है। अब 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस 130 प्लस पॉइंट यहाँ पे अगेन पुट साइड में, मतलब 100 पॉइंट ओवरऑल हम लोग जो है ना प्रॉफिट यहाँ पे गेन कर चुके थे लगभग मार्केट जब इस सपोर्ट लेवल पे आया था, ठीक है। यहां तक हम लोग का प्रीमियम सर्विसेज का आप लोग को सारी चीजें बताया। अब देखो फ्री का कहानी कैसे शुरू होता है। जो मेरा फ्री TELEGRAM चैनल में जुड़े हैं उनको पता होगा, अगर जुड़े नहीं है तो इसी video को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जुड़ जाइए। इसके बाद मैं बताता हूं, वहां पे मैंने एक कॉल दिया था और डेली बेसिस पे मैं कॉल देता हूं, ठीक है। आपको उसकी एक्यूरेसी भी काफी जबरदस्त देखने को मिलेगी। आज कॉल कैसे दिया था, उसके पीछे लॉजिक क्या है, इसको समझते हैं। यहां पर देखिए जब मार्केट रिएक्ट किया और यहां से मार्केट ग्रीन कैंडल बनाया, एग्जैक्टली इस सपोर्ट लेवल से मार्केट का रिजेक्शन अपसाइड, मतलब यहां से कुछ ना कुछ इंडिकेशन दे रहा है। अब हम लोग को ये कैसे पता चलेगा कि यहां से क्या होगा, पहले हम इधर देखेंगे। देखिए यहां पर मार्केट ब्रेकआउट किया है, सेम लेवल को मार्केट अपसाइड मोमेंटम दिया गया है। अगेन आया मार्केट रिट्रीस किया और यहां पे हैमर कैंडल बनाया, अगेन अपसाइड गया, अगेन मार्केट ट्राई किया लेकिन यहां पे टच नहीं किया, मतलब 2 टाइम्स प्रीवियसली मार्केट रिजेक्ट कर चुका है यहां से, 3 टाइम्स आज मार्केट रिजेक्ट किया, मतलब ट्रिपल बॉटम लगाया। और यहां पर जो फॉर्मेशन दिया, कितना बेहतरीन फॉर्मेशन दिया है देखिए कैंडलस्टिक पैटर्न का, इसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार। मैं ऑलरेडी बहुत सारे लोगों को बता चुका हूं, फ्री में मैं video बना चुका हूं, कैंडलस्टिक पैटर्न वाली video में जाके आप लोग देख सकते हैं।
पार्ट फोर में मैंने बनाया है। यहाँ पर जैसे ट्रिगर हुआ, मैंने फ्री TELEGRAM चैनल में यहीं पे कॉल दिया था और वो कॉल क्या ही बोलूँ गाइज, लगभग four to five hundred point already वहाँ पे रनिंग कर चुका था। आप लोग जाके देखिए, live जो लोग जुड़े होंगे उसको आज बहुत जबरदस्त प्रॉफिट हुआ होगा, डेफिनेटली प्रॉफिट हुआ होगा। इसके बाद देखिए कहानी यहीं पे नहीं एंड होता है, कहानी इसके बाद यहां भी मोड़ लेता है। यहां पर देखिए फिर से इवनिंग स्टार गाइज, टॉप पे जाने के बाद अगेन इवनिंग स्टार, फिर से हम लोग यहां पे सेल करेंगे। देखिए अगेन आपको टारगेट देके गया, बड़ा टारगेट तो नहीं हुआ लेकिन थोड़ा बहुत ही टारगेट जरूर देके गया। अब देखिए कल का सिनारियो किस टाइप से मार्केट फॉर्म कर सकता है। सबसे पहले बताना चाहूंगा, अगर इस चैनल में आप लोग न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इसी टाइप के मोर इंफॉर्मेटिव video के लिए। और गाइज video पसंद आता है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए गाइज यहां पर जो मैंने कॉल दिया था, यहां पर जो मैंने कॉल दिया था सारे प्रीमियम सपोर्ट ग्रुप में आज मैंने एक हीरो जीरो दिया था फिन nifty का, वो लगभग 70 से मैंने दिया था और 20,000 मतलब 20,350 सी फिन nifty 70 से दिया था और ये हाई जो लगाया है 230। आप जाके देख लेना, expiry है, स्क्रीनशॉट ऑलरेडी मैंने फ्री TELEGRAM में लगा दिया है। अब ये सब सारे कॉल्स को आप फ्री में मेरे साथ ले सकते हैं और फ्री में बेनिफिट ले सकते हैं। इसके लिए करना क्या है, सिर्फ आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से अकाउंट ओपन कर लीजिए किसी भी ब्रोकर में, आप मुझे TELEGRAM पे कॉन्टैक्ट कर दीजिए, आपको वहां पे प्राइवेट TELEGRAM चैनल में ऐड किया जाएगा, जहां पे आप learning प्लस earning दोनों चीजें मेरे साथ कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हां, इसका वैलिडिटी जो रहेगा वो लाइफ टाइम के लिए रहेगा। आप वहां पे सब दिन के लिए एक ही बार अकाउंट ओपन करने के साथ ऐड हो जाएंगे और सारे कॉल्स का learning, सारे चीजें learning भी और साथ में earning भी आप वहां पे फ्री में कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि इतना बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपको मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये दोबारा फिर आने वाला नहीं है और जितना जल्दी होता है अकाउंट ओपन करके वहां पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। अब देखते हैं कल के अकॉर्डिंग मार्केट यहां पे क्या करने वाला। देखिए मार्केट जो फॉर्म किया है, ये देखिए किस टाइप का जिगजैग पैटर्न बनाया है। ऐसे तो ओवरऑल अगर मार्केट को देखें तो एक यहां पे व्यू बनता है, मार्केट का व्यू अप साइड है, ठीक है। अब यहां पे डाउन साइड का अगर हम सिनारियो क्रिएट करते हैं तो स्विंग हाई बोलेंगे यहां पे है और स्विंग लो बोलेंगे यहां पे है। अगर स्विंग हाई और स्विंग लो दोनों में से कोई भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होता है, मार्केट में बड़ा मोमेंटम आएगा। अदरवाइज अगर इस रेंज में, ये जो रेंज आप देख रहे हैं, इस रेंज में मोमेंटम करता है, मार्केट में छोटा-छोटा मोमेंटम आएगा, ठीक है। पूरी तरीका से क्लियर हो गया। अब हम लोग देखते हैं कि मार्केट का क्लोजिंग यहां पे है। कल देखिए जैसे ओपन होगा यहां पे दो कंडीशन हो सकता है। पहला कंडीशन, अगर मार्केट इस रेंज में आ जाता है तो फिर यहां पे मोमेंटम करने लगेगा, फिर हमको 45,000 के नीचे ब्रेकडाउन करने का वेट करना होगा। अगर यहां पे ब्रेकडाउन कर देता है, रेगुलर क्वांटिटी से सेल करेंगे क्योंकि स्विंग लो ब्रेकडाउन होगा और यहां से ये दोनों टारगेट हम लोग को ईजिली मिल सकता है। अगर यहां पे ओपन होता है और इस रेंज में आ जाता है तो भी हम लोग को वेट करना, वेट करना है, यहां पे काफी देर तक स्ट्रगल भी कर सकता है। तो जब मार्केट में इस टाइप का मोमेंटम होता है ना, तो अब आपका प्रीमियम डीके बहुत फास्ट होता है, अल्टीमेटली आपको नुकसान कर ही देगा।
यहाँ पे अगर ब्रेकआउट मिल जाता है आपको ग्रीन कैंडल के साथ तो यहाँ से मोमेंटम हम लोग को काफी फास्ट देखा जा सकता है। गाइज यहाँ से जैसे ब्रेकआउट फ्रेशली मिल जाता है तो हमको यहाँ पे 0.50 यानी कि हाफ परसेंट 200 पॉइंट इसका फर्स्ट टारगेट और सेकंड 200 यानी कि ओवरऑल 400 पॉइंट के लिए हम लोग यहाँ से टारगेट बना सकते हैं। ठीक, यहाँ पर अगर nifty को देखते हैं सेम एज इट इज देखिए जैसा banknifty किया है वैसा ही यहाँ पे nifty भी किया है। लेकिन nifty में एक विशेष क्या है कि जो मार्केट में ओवरऑल हाई था प्रीवियस डे का, उस हाई से रिजेक्शन मिला है। लेकिन banknifty क्या किया था, जो लॉ था ना उस लॉ से रिजेक्शन मिला था। यही थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। साथ में क्या हुआ है, ये वाला कैंडल देखिए कितना स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ये वाला कैंडल ब्रेकडाउन कर दिया है इस ट्रेंड लाइन को लॉन्ग टाइम फ्रेम में, तो इससे हो सकता है मार्केट का एक रिवर्सल का भी इंडिकेशन यहां पे लग रहा हो। लेकिन अभी जो मार्केट का क्लोजिंग है वो है इस रेंज में, यानी कि 400 और 330 के रेंज में मार्केट यहां पे क्लोजिंग है। कल एज ए नॉर्मल ओपन होता है, यानी कि गैप अप या गैप डाउन नहीं होता है, तो यहां पे दो सिनारियो फॉर्म कर सकता है। सबसे पहले अगर 400 के ऊपर मार्केट ब्रेकआउट कर देता है यहीं पे ओपन होके, तो गाइज यहां पे क्लोज होने का हम लोग थोड़ा सा वेट करेंगे। जैसे यहां पे ग्रीन कैंडल के साथ क्लोजिंग मिल जाता है, हम लोग रेगुलर क्वांटिटी से बाय करेंगे, फर्स्ट टारगेट 500 रहेगा, इसके ऊपर हम लोग 600 सेकेंड टारगेट ले सकते हैं। और अगर मार्केट इस रेंज में मोमेंटम करने लगता है, थोड़ा सा वेट करना है, वेट करना है। अगर 330 जो रेंज सपोर्ट है हमारा नीचे का, इस सपोर्ट को अगर ब्रेकडाउन कर देता है रेड कैंडल के साथ और मार्केट यहां पे सस्टेन करता है, तो गाइस रेगुलर क्वांटिटी यहां से भी सेल करेंगे, दोनों टारगेट इजीली यहां पे मिल सकता है। लेकिन मैं बोलूंगा सेल साइड का, का जो पैनिक सेलिंग होगा वो होगा 250 के नीचे, क्योंकि स्विंग लो देखिए यहां पे है और स्विंग हाई जो है वो यहां पे है। जब तक स्विंग लो ब्रेकडाउन नहीं होता है मोमेंटम बहुत फास्ट यानी कि बड़ा मोमेंटम देखने को नहीं मिल सकता। मैं ऐसे बोलूंगा कि 330 के नीचे भी अगर मार्केट आता है तो यहां से सिनेरियो आप लोग को सेल साइड का मिल सकता है। क्वांटिटी यहां पे कम रख सकते हैं, 250 के नीचे अगर प्रिकॉस डाउन करता है यहां से आप लोग क्वांटिटी को इंक्रीज भी कर सकते हैं या फिर एज ए फर्स्ट टारगेट इसको बुक भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये दोनों टारगेट इजीली आपको मिल सकता है। अब यहां पे अगर हम stock को देखते हैं तो यहां पे देखिए मैंने जो आप लोग के लिए stock लिया है यह है हीरो मोटर कॉर्प लिमिटेड। ठीक है, यहां पे मार्केट का ट्रेंड कुछ अपसाइड देखा जा रहा है। आज गैप अप ओपन हुआ, इसके बावजूद मार्केट देखिए बहुत शानदार मोमेंटम दिया है। यहां पर एक रेंज सपोर्ट है जिसका वैल्यू है 2950 और मार्केट का क्लोजिंग ओवरऑल यहां पे है। लेकिन लास्ट टाइम देखिए मार्केट जो ब्रेकआउट दिया है इसमें पोटेंशियल काफी ज्यादा है बायर्स का। हो सकता है मार्केट यहां पे एज ए नॉर्मल ओपन हो 3040 जो हमारा रेजिस्टेंस लेवल है इसके ऊपर अगर क्लोजिंग कर देता है, यहां पे रेगुलर क्वांटिटी से बाय करेंगे, फर्स्ट टारगेट 3060 रहेगा, सेकंड टारगेट 3080 रहेगा इसके ऊपर। ठीक है, जब मार्केट सस्टेन करेगा।
अगर मार्केट इस रेंज में ही मोमेंटम करता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए इस तरीका से मोमेंटम किया है, यहाँ पर अगर आप बाय सेल करेंगे थोड़ा कम प्रॉफिट देगा या फिर यहाँ पे ट्रैप भी कर सकता है, फेक ब्रेकआउट दे सकता है। इस टाइप से मोमेंटम आपको ज्यादा अच्छा मोमेंटम नहीं माना जाएगा। यहाँ पे अल्टीमेटली कम प्रॉफिट हो सकता है या फिर आपको नुकसान हो सकता है, राइट। तो ये चीजें हम लोग अगर इस टाइप के रेंज मोमेंटम करता है तो अवॉइड करेंगे। अगर मार्केट यहाँ पे 2995 इसके नीचे क्रॉस डाउन कर देता है, क्वांटिटी कम रखेंगे, ठीक है, मैं बार बार बोलता हूं क्वांटिटी कम रखेंगे, सेल करेंगे, फर्स्ट टारगेट ये वाला रहेगा, उसके बाद ये सारे सिमिलर टारगेट ले सकते हैं। लेकिन अगर यहां पे फोर्सफुली सेलिंग साइड का प्रेशर देखते हैं 2950 के नीचे मुझे लगता है कि मार्केट में पैनिक सेलिंग आ सकता है, क्योंकि यहीं से मार्केट काफी स्ट्रांगली स्ट्रगल किया था और यहां से फिर मोमेंटम अप साइड का दिया था, सेकेंड टाइम रिट्रीस भी सेम लेवल से किया था, तो इसको as a major support level consider कर सकते हैं और इसके ब्रेकडाउन का वेट करना है, फिर हम लोग को ये दोनों टारगेट इजीली यहां पे मिल सकता है। तो गाइज मुझे उम्मीद है कि इस video से आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा। गाइज video पसंद आए तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for your love and support.